नमस्कार दोस्तों तो आज आप देखेंगे 1800 स्क्वायर फीट में बनने वाले एक बहुत ही सुंदर मकान का प्रीव्यू। ये मकान थ्री बी एच के में बनकर तैयार हो रहा है, जिसकी लागत है वो आपका पंद्रह लाख रुपए प्लास्टर तक का खर्चा है। तो आज आप देखेंगे दोस्तों, वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, पूरा का पूरा वीडियो आप देखिए। बहुत ही सुंदर डिज़ाइन का ये मकान बनाया जा रहा है। तो आप देख सकते हैं कितना बेहतरीन तरीके से ये डिज़ाइन किया गया है मिस्त्री के द्वारा। ये आप देखेंगे, ये आपका जो विंडो है उसको किस आधार पर बनाया जा रहा है, मिस्त्री का एक अपग्रेड डिज़ाइन मिस्त्री के द्वारा किया जा रहा है। ये आप देख सकते हैं इस मकान में, इसका प्रीव्यू आप देख सकते हैं कितनी बेहतरीन तरीके से इसको डिज़ाइन किया जा रहा है। और ये आपका पोर्टिको में भी सेम इसी टाइप का डिज़ाइन किया जाएगा दोस्तों, जो बाद में बहुत ही बेहतरीन तरीके से ये देखने में लगेगा। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसको बनाया जा रहा है दोस्तों। ये वीडियो आप पूरा देखिएगा दोस्तों। आप अगर भविष्य में कभी भी मकान बनाने का सोच रहे हैं या बना रहे हैं तो ये वीडियो आप ज़रूर देखिए। ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। ये वीडियो अगर आप नहीं देखते हैं, स्किप करते हैं, तो बाद में आप बहुत कुछ स्किप करने वाले हैं। अपने जो सपनों का जो घर है वो कैसा होना चाहिए इस युग में, वो आप देखेंगे मेरे इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों। तो वीडियो को जो है पूरा का पूरा व्यू करिए, इसमें अंदर में किस आधार पर और किस स्टाइल से इसको बनाया जा रहा है दोस्तों बेंगलो का। अब बहुत ही इसमें इसे ऐसे चीज़ें इसमें लागू किया गया है इंजीनियर के द्वारा कि आप देख के चकित हो जाएंगे। तो ये आपका देखेंगे, ये आपका दरवाज़ा है जो पोर्टिको से सामने आपको बनकर रेडी हो रहा है। और ये आपका पूरा का पूरा प्रीव्यू मैं आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों। आप देख सकते हैं बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसका अंदर का व्यू किया गया है, जो एक बेंगलो के डिज़ाइन के डिज़ाइन में बिल्कुल हूबहू उतार दिया गया है। ये आपका जो है, ये आपका पहला रूम है दोस्तों। ये आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा डिज़ाइन किया गया है ये इस रूम को भी। ये आप देख सकते हैं सामने आपका विंडो। इसमें इस मकान में सबसे बेहतरीन जो चीज़ है दोस्तों वो आपका लाइटिंग है। भविष्य में कभी भी आपके मकान में लाइट भी नहीं है ना दोस्तों, तो आपको लाइट का ज़रूरत नहीं पड़ेगा कि सामने आपको इतने सारे विंडो रखा गया है कि देखिए कितनी किस आधार पर रोशनी आ रहा है। आपका लाइट नहीं है तो फिर भी आपका काम चल जाएगा, अंधेरा का महसूस नहीं होगा इस मकान में। इस चीज़ को ध्यान में रखकर इसको डिज़ाइन किया गया है, बहुत ही अच्छा डिज़ाइन किया गया है। ये आप देख सकते हैं चारों तरफ से रोशनी आ रहा है। ठीक है, ये आपका सेकंड रूम है जो बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपका बनाया जा रहा है दोस्तों। ये देखिए सामने आपका विंडो रखा गया है, रोशनी किस आधार पर आ रहा है आप देख सकते हैं।
ठीक है, ये आपका जो है अलमारी है दोस्तों, जो मॉडिफाई किया गया है। भविष्य में इसको और मॉडिफाई किया जाएगा लकड़ी के द्वारा। और ये आपका अटैच बाथरूम है, जो बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसको बनाया जा रहा है दोस्तों। ये आपका बाथरूम है, बहुत ही अच्छा इसको बनाया जा रहा है। देख सकते हैं इसके सारे अभी बनाया जा रहा है। इसमें जो लगता है बाथरूम की जो चीज़ें लगता हैं वो आपको वहाँ पे लगाया जा रहा है दोस्तों। ये आपका दरवाज़ा है और ये आपका इमरजेंसी एग्जिट भी देख सकते हैं, वहाँ पे एक रखा गया है। और ये सीढ़ी तीन लेयर में सीढ़ी का जो है निर्माण किया जा रहा है। स्टेप बाय स्टेप चेंज का डिस्टेंस में रखा गया है, जो बच्चों को में भी कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। अगर आप छोटा बच्चा है वो चलते चलते थक जाता है तो वहाँ पे रेस्ट भी कर सकता है, इसके लिए भी वो चीज़ को भी ध्यान रखा गया है। स्टेप बाय स्टेप तीन लेयर में बनाया गया है। बूढ़ा बच्चा हो, यंग हो, किसी को भी ऊपर चढ़ने में दिक्कत नहीं आएगा। और यहाँ पे देखिए ये तीन विंडो आप देख सकते हैं रोशनी के लिए बनाया गया है कि भविष्य में अगर लाइट नहीं रहता है, गांव में अगर आप रह रहे हैं, गांव में अगर मकान डिज़ाइन कर रहे हैं तो गांव में देखते हैं बारिश के मौसम में जो लाइट चला जाता है एक सप्ताह दस दिन नहीं आता है, वो सब चीज़ों को ध्यान में रखकर इसको डिज़ाइन किया गया है। और ये जो है ये आपका पूजा घर है। ये पूजा घर का भी आप देख सकते हैं, इसमें भी विंडो रखा गया है, भविष्य में रोशनी इसमें भी आएगा। तो आप पूजा घर में भी देख सकते हैं दोस्तों, उसमें भी विंडो रखा गया है। और ये आपका तीसरा रूम है जो कि डबल विंडो में रखा गया है। इसमें भी बहुत चीज़ों की जो है बारीकी से आप देख सकते हैं। इसमें डबल विंडो और विंडो का साइज भी आप देख सकते हैं दोस्तों। ये आपका छः बाई फोर है, हाइट आपका फोर है और आपका जो चौड़ाई है ये लगभग आपको छः फीट का है। मतलब कुल मिला के विंडो जो है रखा गया है बहुत अच्छी तरीके से रोशनी के लिए। जो ये गांव का मकान है दोस्तों कि बारिश के समय में जो है लाइट जो है एक सप्ताह दस दिन तक नहीं आता है, ये सब चीज़ों को ध्यान में रखकर इसको बनाया गया है। और ये आप देख सकते हैं प्रीव्यू, ये आपका हॉल है, ठीक है। ये सामने जो है ये आपका किचन है और ये डाइनिंग एरिया है, ये भी आप देख सकते हैं बड़ा है। डाइनिंग एरिया में भी विंडो रखा गया है। तो भविष्य में कभी भी अगर आप मकान बना रहे हैं इन सब चीज़ों के ध्यान में रखकर ही मकान बनाइए, ठीक है। ये आपका दिखा दिए हैं हम पहले ही, तीन रूम इसमें बनाया गया है। और ये आपका किचन है, किचन में भी आपको लेके चलते हैं और उसमें भी किस आधार पर बनाया गया है और कैसा डिज़ाइन किया गया है वो भी मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। तो दोस्तों वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, पूरा का पूरा देखिए, अभी बहुत कुछ बताना बाकी है इस वीडियो के माध्यम से। ये आप देख सकते हैं किचन को भी किस आधार पर बनाया गया है, इसको क्रैक किया गया है ताकि इसमें टाइल्स जो है अच्छी तरीके से लगे। और ये आपका जो किचन का जो एरिया है वो आप देख सकते हैं। तो इसमें आप देखेंगे किचन का जो एरिया है वो थोड़ा बड़ा रखा गया है और इसमें बेसिन का जो रखा गया है इसमें रखा जाएगा, उसका भी जो बड़ा बेसिन इसमें यूज़ होगा और एक बेसिन जो है वो छोटा यूज़ करने के लिए भी एक अलग से भी बनाया गया है, मतलब इसमें। और ये सामने आप देख सकते हैं विंडो, और ये आपका गैस निकलने का भी जगह जो है दो जो सर्कल बनाया गया है आप देख सकते हैं। ये जो बेसिन है दोस्तों ये आप देख सकते हैं, इसको थोड़ा बड़ा बनाया जा रहा है, ठीक है। अगर इमरजेंसी में ज़्यादा बर्तन होता है वो सब चीज़ों को ध्यान में रखकर बनाया गया है, ठीक है। ये सामने आप देख सकते हैं स्टोर रूम है, उसमें भी स्टोर रूम में भी आप देख सकते हैं वहाँ पे भी ये विंडो रखा गया है, आप देख सकते हैं। लाइट नहीं भी रहेगा फिर भी कोई ज़रूरत नहीं है, किसी भी तरह का प्रॉब्लम नहीं होने वाला है भविष्य में अगर अगर आप इस तरह का मकान बना रहे हैं तो। आप देख सकते हैं स्टोर रूम भी थोड़ा बड़ा रखा गया है सामान रखने के लिए। और ये आपका पूरा का पूरा प्रीव्यू जो है मैं आपको दिखा चुका हूँ, ये आप देख सकते हैं। ये आपका डाइनिंग एरिया है और पूरा का पूरा हॉल आप देख सकते हैं कितना बड़ा रखा गया है। ये सामने जो है वो आपका एंट्री गेट है, ठीक है। ये देख सकते हैं डाइनिंग एरिया सामने आपका ये है, ये आपका स्टेयर्स है, वो आपका इमरजेंसी एग्जिट है, देख सकते हैं। इमरजेंसी में एग्जिट में लेके चलता हूँ मैं आपको दोस्तों। बाहर में किस आधार पर बनाया गया है, ये आपका बाउंड्री वॉल है, ये देख सकते हैं। बाउंड्री वॉल भी इसमें किया गया है, बहुत मजबूत तरीके से किया गया है। वो सामने जो है उसमें भी वहाँ पे भी एक बाथरूम बनाया गया है इमरजेंसी के लिए दोस्तों। चापाकल वगैरह भी वहाँ पर है, रखा गया है। और ये देख सकते हैं इसका जो डिज़ाइन मैं आपको बाहर से दिखाने जा रहा हूँ। अब देख, वीडियो स्किप नहीं कीजिएगा, और मेरे वीडियो पर नए आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि मैं आप लोग के लिए बहुत मेहनत करता हूँ। तो सब्सक्राइब करने के लिए आपको पैसा नहीं लगेगा, प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा मेरे चैनल को। आप देख सकते हैं इसमें बॉक्स नुमा जो है विंडो रखा गया है, ये आपका पोर्टिको है, ये देख सकते हैं। बाहर से जो डिज़ाइन है मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ, देख सकते हैं कितना बेहतरीन ये मकान है। भविष्य में कभी भी अगर आप बना रहे हैं या मकान बनाने का सोच रहे हैं तो इस डिज़ाइन का ही मकान जरूर बनाइए, क्योंकि भविष्य में आप जो मॉडिफाई होने वाला है, मॉडिफाई का जनरेशन है वो हमेशा मॉडिफाई होते रहता है। और इस तरह का जो मकान है बना के भविष्य में आपको दिक्कत नहीं होगा कि दो साल के बाद कि मैं इस तरह का मकान नहीं बनाया। ये आप देख सकते हैं लुक इसका, जब बनकर तैयार हो जाएगा तो लुक और बेहतरीन हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब।